Hello guys, I am Akshay Kumar and you all are watching Science Plus. तो आज की इस ये वीडियो में हम बात करने वाले हैं ह्यूमन respiratory system के एक बहुत ही कॉमन डिजीज़ के बारे में, जिसका नाम है bronchitis. अभी के समय में यह डिजीज़ बहुत ही कॉमन हो चुका है, काफ़ी लोग इसे इग्नोर भी कर देते हैं, इसका, इसका Treatment नहीं कराते हैं। पर ये bronchitis आगे जाकर बहुत से अलग-अलग सीरियस कॉम्प्लिकेशंस दिखा सकता है, अलग-अलग डिजीज़ को और जन्म दे सकता है। तो इसीलिए bronchitis का Treatment एक सही समय पर बहुत ज़रूरी है, इसमें थोड़ा भी लापरवाही नहीं बरतना चाहिए। तो आज हम इसी bronchitis के बारे में ही डिटेल से जानेंगे कि ये bronchitis कैसे होता है, क्या होता है, इसके क्या-क्या Symptoms हैं, किसी भी bronchitis के पेशेंट में हमें क्या-क्या Symptoms देखने को मिल सकते हैं, क्या-क्या, अ, मेजर साइंस देखने को मिल सकते हैं, फिर उनका कैसे डायग्नोसिस किया जाता है, उसमें क्या-क्या ड्रग्स, क्या-क्या Medicines चलाए जाते हैं किसी भी bronchitis के पेशेंट के अंदर, ठीक है। तो इन सारे चीज़ों को एक-एक करके हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले देखते हैं कि bronchitis है क्या और ये कैसे होता है। तो सबसे पहले bronchitis वर्ड को ध्यान से देखें तो इसमें ही दो अलग-अलग वर्ड छुपे हैं, पहला ब्रोंकोस और दूसरा itis. Itis means medical term में इन्फ्लेमेशन होता है और ब्रोंकस एक ह्यूमन respiratory system का एक एरिया है। समझिए कौन सा एरिया है। सबसे पहले हम जब भी सांस लेते हैं, जब भी हम ऑक्सीजन इनहेल करते हैं, तो वो ऑक्सीजन हमारे नाक के थ्रू, हमारे, हमारे नोज़ के थ्रू विंड पाइप में जाता है। वो विंड पाइप हमारे बॉडी में अंदर जाकर दो अलग-अलग, अ, ब्रांचेस में डिवाइड होता है। उन्हीं ब्रांचेस को हम ब्रोंकस कहते हैं। ये दो अलग-अलग ब्रांचेस एक लेफ्ट साइड में रहते हैं और एक राइट साइड में एक ब्रांच रहते हैं। तो लेफ्ट साइड वाले जो ब्रांच है, लेफ्ट ब्रोंकस, वो लेफ्ट lungs में सप्लाई करते हैं और राइट साइड वाले जो ब्रोंकस है वो राइट lungs में सप्लाई करते हैं। तो इसी ब्रोंकस के इन्फ्लामेशन के कारण हमारे बॉडी में अलग-अलग Symptoms दिखने लगते हैं, जिसे हम bronchitis कहते हैं, ठीक है। तो अब bronchitis के भी दो अलग-अलग टाइप्स होते हैं on the basis of duration. Bronchitis से हम कितने दिनों तक पीड़ित रह रहे हैं, इस बेसिस पर bronchitis दो तरह के होते हैं। पहला एक्यूट bronchitis और दूसरा क्रोनिक bronchitis. एक्यूट bronchitis ज़्यादा दिनों के लिए नहीं होता है, वो कम समय के लिए रहता है, यानी कि मैक्सिमम सात से दस दिनों तक हम दवाइयाँ लेंगे या Treatment कराएंगे तो वो सही हो जाता है और एक्यूट bronchitis ज़्यादा सीरियस भी नहीं होता है। पर काफ़ी लोग इसे नज़रअंदाज कर देते हैं, इसका Treatment नहीं कराते हैं टाइम पर, उन्हें लगता है नॉर्मल सर्दी जुकाम खांसी है, ये सही हो जाएगा, ठीक है। ऐसे केस में या फिर एक्यूट bronchitis बार-बार हो रहा है, हमने दवा लिया, पेशेंट ठीक हो गया, पेशेंट को फिर दोबारा से कुछ दिनों बाद एक्यूट bronchitis हो गया, तो ऐसे बार-बार बार-बार एक्यूट bronchitis हो जाए या फिर आप एक्यूट bronchitis का Treatment नहीं कराने पर, इस दोनों केस में आगे चलकर क्रोनिक bronchitis होने का डर बना रहता है, ठीक है। अब क्रोनिक bronchitis के क्रोनिक bronchitis काफ़ी लंबे समय तक चलता है और ये काफ़ी ज़्यादा परेशान करता है। इसमें कुछ अलग एक्स्ट्रा Symptoms भी दि-, भी दिखने लगते हैं और ये ज़्यादा सीरियस भी होता है, ठीक है। इसमें क्या-क्या Symptoms दिखते हैं क्रोनिक bronchitis में, क्या-क्या कॉम्प्लिकेशन है, ये सब हम आगे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अब इसके कारण के बारे में बात करें कि ये bronchitis कैसे होता है, इसके होने के पीछे का रीज़न क्या है, तो बहुत सारे कारण होते हैं bronchitis के, पर उन सब में से सबसे इम्पोर्टेंट, सबसे कॉमन और सबसे सीरियस कारण है स्मोकिंग और इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन।
जो लोग काफ़ी सिगरेट पीते हैं, काफ़ी ज़्यादा स्मोकिंग करते हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा खतरा बना रहता है क्रोनिक bronchitis होने का। फिर उसके बाद हमारे वातावरण में जो भी पॉल्यूशन है हमारे आसपास, जो भी एयर पॉल्यूशन है खासकर, उनके कारण उन्हें हम इनहेल करते हैं ब्रीदिंग के दौरान, तो उसके कारण भी एक्यूट bronchitis का खतरा काफ़ी बना रहता है। तो ये तो हुए दो जो बहुत ही कॉमन और इम्पोर्टेंट फैक्टर्स हैं। इन दोनों के अलावा बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन से भी bronchitis हो, हो सकता है, या फिर जो लोग कॉटन मिल ऐसे जगहों पर काम करते हैं उन्हें भी bronchitis का खतरा बना रहता है, क्योंकि ऐसे जगहों पर डस्ट बहुत ज़्यादा रहते हैं और उस डस्ट को इनहेल करने के कारण ब्रोंकस में इन्फ्लामेशन हो सकता है, जिससे कि bronchitis भी हो सकता है। तो इन सारे फैक्टर्स के कारण किसी भी इंसान को bronchitis हो सकता है। इन सारे चीज़ों के अलावा एक जेनेटिक फैक्टर भी है जो कि बहुत रेयर है, लेकिन जेनेटिक फैक्टर के कारण भी किसी किसी केस में bronchitis होता है। ठीक है, अब बात करें अगर कि किसी भी bronchitis के पेशेंट में हमें क्या-क्या Symptoms देखने को मिल सकते हैं, तो सबसे पहला सिम्टम ये है कि bronchitis के पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होता है, जिसे मेडिकल लैंग्वेज में डिज्निया कहते हैं। ठीक है, उन्हें सांस लेने में दिक्कत होगा, शॉर्टनेस ऑफ ब्रीथिंग होगा, पूरा सांस ढंग नहीं ले पाएगा पेशेंट। ठीक है, उसके बाद coughing होता है और coughing के साथ साथ स्पूटम यानी खखार भी निकलता है और उसका कलर येलोइश होता है। ठीक है, येलोइश कलर होता है। और अगर क्रोनिक bronchitis होगा, क्रोनिक केस में, एक्यूट में नहीं, क्रोनिक bronchitis में उस स्पूटम के साथ साथ ब्लड भी डिस्चार्ज हो सकता है। ठीक है, जिसे हम हीमोटाइसिस कहते हैं। फिर पेशेंट का रेस्पिरेटरी रेट और पल्स रेट भी बढ़ा रहता है, पेशेंट को चेस्ट पेन भी हो सकता है, माइल्ड फीवर भी देखने को मिल सकता है पेशेंट में। इन सब के अलावा पेशेंट को भूख भी काफ़ी कम लगता है, जिसे हम मेडिकल टर्म में एनोरेक्सिया कहते हैं। और लास्ट में जब हम पेशेंट को स्टेथोस्कोप से एग्जामिन करेंगे तो हमें स्टेथोस्कोप में एक वीजिंग साउंड सुनाई देगा जब भी पेशेंट ब्रीद इन या ब्रीद आउट करे तब। अब अगर bronchitis के इन सारे Symptoms का Treatment नहीं किया जाए, इन सारे Symptoms को नज़रअंदाज कर दिया जाए, Treatment लंबे समय तक ना चले, तो ये आगे जा आगे चलकर अलग-अलग डिजीज़ में कन्वर्ट हो जाते हैं, अलग-अलग कॉम्प्लिकेशन दिखाने लगते हैं, जिसमें मोस्ट कॉमन है न्यूमोनिया या फिर lungs एब्सेस। तो ये सारी बात हुई साइंस और Symptoms के बारे में, यानी कि हम किसी भी पेशेंट में, हम किसी भी bronchitis के पेशेंट में क्या-क्या साइंस, क्या-क्या Symptoms देख सकते हैं। ठीक है, तो अब आगे बात करते हैं कि किसी भी पेशेंट में हम bronchitis को डायग्नोज कैसे करते हैं, क्या-क्या मेथड्स हैं bronchitis को डायग्नोज करने के। तो इनमें सबसे पहला मेथड है चेस्ट एक्सरे। हम पेशेंट का चेस्ट एक्सरे कराते हैं और उस चेस्ट एक्सरे में बहुत सारे फाइंडिंग्स मिलते हैं हमें, जिसके थ्रू हम ये समझते हैं कि पेशेंट को bronchitis है। उसके बाद हम पेशेंट का स्पुटम का ग्राम स्टेनिंग कराते हैं। स्पुटम का, का ग्राम स्टेनिंग कराने से फ़ायदा ये होता है कि उसमें बैक्टीरिया का प्रेजेंस है या नहीं है ये पता चलता है, जिसके थ्रू हम ये जान सकते हैं कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है या नहीं पेशेंट में। ठीक है, इन दोनों के अलावा T L C D L C test कराते हैं। T L C means total leukocyte counts and D L C means differential leukocyte counts. तो इसमें फाइंडिंग्स क्या आता है कि टी एल सी इंक्रीज मिलता है, ठीक है, और डी एल सी के रिपोर्ट में फाइंडिंग आता है कि न्यूट्रोफिल बहुत हाई रहता है। तो इन सारे टेस्ट्स के रिपोर्ट के अकॉर्डिंग हम इस पॉइंट पे पहुंचते हैं कि पेशेंट को bronchitis है, उसके ब्रोंकस में इन्फ्लेमेशन है। अब बात करें अगर Treatment के बारे में, तो इसमें बेसिकली एंटीबायोटिक्स और म्यूकोलाइटिक ड्रग्स ही चलाया जाता है। म्यूकोलाइटिक ड्रग्स मीन्स ऐसे ड्रग्स, ऐसे मेडिसिन्स जो कि हमारे lungs और हमारे जो भी respiratory system में कहीं भी म्यूकस अगर जमा है तो उसे रिलीज़ करने में हेल्प करता है, ठीक है। तो एंटीबायोटिक्स में सबसे पहले एमोक्सिसिलिन देते हैं पेशेंट को, एमोक्सिसिलिन, और अगर इससे ठीक ना हो तो आगे बढ़ते हैं ऑफ्लॉक्सासिन देते हैं, और अगर ऑफ्लॉक्सासिन से भी सही ना हो तो फिर एजिथ्रोमाइसिन पे जाते हैं। इन सब एंटीबायोटिक्स के साथ साथ म्यूकोलाइटिक ड्रग्स दिया जाता है, जैसे grillinctus बीएम टैबलेट हो गया। उसके बाद अगर सिम्टम में फीवर भी है तो पेशेंट को पैरासीटामोल दे सकते हैं फीवर के लिए, और साथ में कुछ विटामिन्स के टैबलेट दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सारे ड्रग्स हैं, बेसिकली बस यही ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं किसी भी bronchitis के Treatment में। अब बात करते हैं अगर कि मैनेजमेंट क्या है, हम क्या क्या अवॉइड करना होता है किसी भी bronchitis के पेशेंट को। तो सबसे पहला कोल्ड एक्सपोजर। किसी भी bronchitis के पेशेंट को कोल्ड एक्सपोजर से बहुत बच के रहना पड़ता है। ठंडा का मौसम ये सब में ज़्यादा परेशानी होता है bronchitis के पेशेंट को, या कुछ ज़्यादा ठंडा खा लेने पर, ठीक है। तो कोल्ड एक्सपोजर सबसे पहला पॉइंट है जिससे कि बच के रहना पड़ता है bronchitis के पेशेंट को। उसके अलावा स्मोकिंग को अवॉइड करना चाहिए, स्मोकिंग नहीं करना चाहिए खासकर bronchitis के पेशेंट को, क्योंकि स्मोकिंग एक बहुत बड़ा फैक्टर है किसी भी पेशेंट में bronchitis होने का, ठीक है। तो स्मोकिंग अवॉइड करना चाहिए। उसके बाद इन्वायरमेंटल पॉल्यूशन से हमें जितना हो सके उतना बच के रहना चाहिए, प्रॉपर मास्क का यूज़ करना चाहिए कहीं भी बाहर निकलते वक्त, ठीक है। तो ये सारे कुछ मैनेजमेंट हैं जो कि एक bronchitis के पेशेंट को ध्यान रखना चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कि bronchitis क्या होता है, bronchitis कैसे होता है, कितने टाइप्स के होते हैं, bronchitis में हमें क्या-क्या साइंस और Symptoms देखने को मिल सकता है, इसका मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, इसमें क्या-क्या ड्रग्स यूज़ किए जाते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये सारा टॉपिक, ये सारे पॉइंट समझ आ गए हों। अगर आप लोगों को कोई भी डाउट हो तो आप comment section में पूछ सकते हैं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में किसी एक नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ।